ये तो अगुवाई हो रहा है ना। पटना में आकर पूरा लोगों को बैठा रहे हैं और rahul gandhi जी की शादी के लिए अगुवाई का काम कर रहे हैं। rahul gandhi जी की शादी के पर्पज से बैठक था, वो विपक्षी एकता का बैठक नहीं था।
देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ मौजूद है rljp के प्रदेश महासचिव रामपुकार सिन्हा जी। रामपुकार जी, 23 जून को विपक्षी दलों की बैठक हुई, वहीं 25 जून को आपातकाल 1975 में लागू किया गया था। एक तरफ भाजपा 1975 के दिन को याद कर रही है और विपक्षी दल जो है 23 जून को याद कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
<laughs> देखिए, जो विपक्षी दलों का जो बैठक हुआ था, वो बैठक rahul gandhi जी की शादी के पर्पज से बैठक था, वो विपक्षी एकता का बैठक नहीं था। जब विपक्षी एकता का बैठक होगा, उसमें लालू यादव जी rahul gandhi जी के शादी के लिए बोल रहे हैं कि शादी कीजिए, तो ये तो अगुवाई हो रहा है ना। पटना में आकर पूरा लोगों को बैठा रहे हैं और rahul gandhi जी की शादी के लिए अगुवाई का काम कर रहे हैं और उसका फाइनल शिमला में होगा। इस बार rahul gandhi जी की शादी होगी कि नहीं होगी, इसीलिए बैठक बुलाया गया है, दूसरा कोई एजेंडा नहीं है। अगर वाकई में लालू प्रसाद यादव जी और nitishkumar जी अपने को समाजवादी मानते हैं, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के शिष्य मानते हैं, तो जिस कांग्रेस सरकार के खिलाफ, जिस उस समय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी के खिलाफ, इमरजेंसी के खिलाफ जो आंदोलन हुआ था, उसके दोनों उपज रहे हैं और आज उन्हीं के गोद में जाके बैठ रहे हैं, तो ये तो लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी का आत्मा भी कहारती होगी। 5 जून 1974 की वो आंदोलन जब कांग्रेस ने बर्बर लाठी चार्ज किया था इन लोगों पर, आज उन्हीं के गोद में जाकर बैठे हैं। तो ये समाजवाद को कहाँ लेकर चले गए? ये नकली और ढोंगी समाजवादी लोग पूरे देश को समाजवाद का खात्मा करना चाहते हैं।
अभी अगर देखा जाए तो जो 23 जून को बैठक हुई, उस बैठक में उन्होंने बक-, को बाकायदा विपक्षी दलों के सभी नेता ने nitishkumar को संयोजक घोषित किया और एक नया पार्टी का निर्माण किया, एक नया नाम दिया जिसका नाम है पैट्रियोटिक डेमोक्रेटिक अलायंस। तो क्या ये सिर्फ बॉटल का लेवल हटाने जैसा है या वाकई कुछ बदलेगा भी?
पहले वे लोग जितने लोग आए थे, पहले आपस में सहमति करेंगे क्या नाम दे रहे हैं। अभी तो नाम तो हवा हवाई में चल रहा है। एक केजरीवाल कहीं साहब अलग चले जाते हैं, ममता बनर्जी जी अलग चली जा रही है, तो इन लोगों के पास तो आपसी सहमति है ही नहीं। और ये लोग लालू प्रसाद यादव जी चाहते हैं कि जल्दी हम nitishkumar जी को यहाँ से हटाकर केंद्र में भेज दे और यहाँ की सत्ता अपने पुत्र तेजस्वी प्रसाद यादव को सौंप दे। मामला यही है, ये कुछ नहीं है, बाकी सब ये लोग उसी तरह हवा हवाई रहेंगे।
इतना जितना जल्दी हो जाए बिहार की गद्दी को nitishkumar जी छोड़ दे और ये चले जाए केंद्र में संयोजक बन के पूरे देश का भ्रमण करे और अंत में वहीं ढाक के तीन पात हो जाएगा। मोह में माया मिली न राम, वही हाल हो गया है nitishkumar जी का।
अगर अभी बात की जाए तो nitishkumar जी जो किसी का नहीं सुनते थे, वो rahul gandhi के आने के बाद ऐसा देखा जा रहा है कि दो मंत्री पद जो है कांग्रेस को दिया जाना है, nitishkumar के मंत्रिमंडल में शामिल होना है। तो क्या ये rahul gandhi के तरफ से जो दबाव बनाया गया उसकी वजह है, या फिर लगता है कि प्रधानमंत्री का जो अभिलाषा महत्वाकांक्षा विपक्षियों के द्वारा दिया गया उसका कारण है?
देखिए, nitishkumar जी को लोग ठगने का काम कर रहे हैं। कांग्रेस इतनी बड़ी पार्टी है, इनको कैसे प्रधानमंत्री का चेहरा घोषित कर देगा? इनको संयोजक बना रहा है, आप आइए और सभी लोगों को यूनाइट कीजिए, लेकिन कोई यूनाइट इनके कहने पर होने नहीं जा रहा है। मुक्ता बिहार का ये बैठक 23 जून को जो हुआ था, 23 जून की बैठक वो rahul gandhi जी की वो शादी के मामले का अगुवाई वाला बैठक था। अब देखिए ना, अब rahul gandhi जी को अपटन कब से लग रहा है, शादी की गीत कब से हो रही है, ये तो हम लोग इंतजार में हैं कि rahul gandhi जी का मांगलिक गीत कब से होगा। और राहुल लालू जी तो बोल ही दिए कि सोनिया जी उनकी माँ के बारे में कि सोनिया जी हमको कहती है कि मेरा बात नहीं मानता है, आपका बात मानेगा, राहुल जी को बोलिए शादी करने के लिए। तो वो rahul gandhi जी की शादी का अगुवाई का वो बैठक था और लिट्टी चोखा खाने के लिए लोग बिहार में आए थे, सब लोग चले गए, सब हवा हवाई हो गया।
ये थे हमारे साथ rljp के प्रदेश महासचिव सह प्रवक्ता रामपुकार सिन्हा जी, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि 23 जून को जो बैठक हुई थी वो बैठक दरअसल rahul gandhi के शादी ब्याह की तैयारी के लेकर के था और उनका अगुवाई करने के लिए लालू यादव ने कहा है। इस तरह के तमाम अपडेट को देखने के लिए देखते रहें news24। कैमरामैन रंजीत के साथ मैं मनीष, पटना।